नमस्कार, Manu delsaria classes में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे क्लास सिक्स है ना आपका, उसका सेकंड चैप्टर सौर परिवार। देखो इसमें क्या क्या दे रखा है, क्या क्या बातें आती हैं इसमें। तो इसमें देखो सौर परिवार के बारे में दे रखा है, सौर जगत के बारे में दे रखा है, ग्रह के बारे में, सौर परिवार क्या है उसके बारे में दे रखा है, आंतरिक ग्रह कौन से होते हैं, बाह्य ग्रह कौन से होते हैं, उपग्रह क्या है, पृथ्वी के बारे में कौन सा छोटा ग्रह है, कौन सा बड़ा ग्रह है, तो सब के बारे में सौर परिवार में दे रखा है आपके। तो सबसे पहले सूर्य के चारों तरफ कौन कौन भ्रमण करते हैं। तो सूर्य के चारों ओर केवल ग्रह ही भ्रमण नहीं करते, अपितु उसमें धूमकेतु भी आते हैं, ग्रह की जो कणिकाएँ होती हैं वो आते हैं, उल्काएँ होती हैं, वो सभी क्या कर रहे हैं, सूर्य के चारों तरफ परिभ्रमण कर रहे हैं। सौर परिवार इसमें दे रखा है, सौर परिवार क्या है, तो सूर्य, ग्रह और उपग्रह, उल्का और विशाल जो खगोलीय समूह है उसे क्या कहते हैं, सौर परिवार कहा जाता है, या फिर सौर जगत भी इसका नाम है। सबसे महत्वपूर्ण खगोलीय पिंड कौन सा है, सूर्य हमारे सौर परिवार में, इसीलिए इसे क्या कहा जाता है, सौर परिवार का जनक भी कहा जाता है। फिर ग्रह दे रखा है नेक्स्ट। ग्रह में आपको पता है कि सब सूर्य के चारों तरफ एक निश्चित दिशा में चक्कर लगा रहे हैं, सबका एक निश्चित पथ है, उसे क्या कहते हैं, कक्ष कहा जाता है। तो देखो बुक में कैसे लिख रखा है कि सौर मंडल के सभी खगोलीय पिंड एक निश्चित पथ पर सूर्य का चक्कर लगाते हैं, जिसे क्या कहा जाता है, कक्ष कहा जाता है। इसके बारे में पंद्रह सौ तिरालीस ईस्वी में सर्वप्रथम निकोलस कोपरनिकस ने बताया था। महत्वपूर्ण बात है कि सर्वप्रथम किसने बताया था कि सूर्य मध्य में है। पहले तो यही मानते थे कि सूर्य मध्य में नहीं है, अपनी इस पृथ्वी मध्य में है। तो इसके बारे में सबसे पहले पंद्रह सौ तिरालीस ईस्वी में सर्वप्रथम किसने बताया था, निकोलस कोपरनिकस ने बताया था कि सूर्य सौरमंडल के केंद्र में है और सभी ग्रह उसके चारों तरफ चक्कर लगाते हैं। सौरमंडल की आयु देखो लगभग कितनी बताई है, 460 करोड़ वर्ष बताई है आधुनिक वैज्ञानिकों के अनुसार है। सूर्य जलती हुई गैसों का एक विराट समूह है, इसकी सतह पर सदैव अस्थिर एवं अशांत रहती है। तो सूर्य की सतह हमेशा क्या रहती है, अस्थिर और अशांत रहती है। नेक्स्ट दे रखा है कि सूर्य में सबसे अधिक हाइड्रोजन एवं हीलियम होती है, तो ये इसी से बना रहती है। सर, सर्वाधिक सूर्य में क्या पाया जाता है, हाइड्रोजन और हीलियम पाई जाती है। तारे, सूर्य एक तारा है तो तारों के निर्माण में पहले वाले चैप्टर में पढ़ा था कि कौन कौन से हैं, हाइड्रोजन और हीलियम। सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने में लगभग आठ मिनट तीस सेकंड लगाता है। फिर आता है सौर परिवार के बारे में, तो कुल आठ ग्रह जो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं सौर परिवार के अंतर्गत आते हैं। ग्रहों व उपग्रहों में अपना प्रकाश नहीं होता है, सूर्य के प्रकाश से चमकते हैं। सूर्य से दूर जाने पर क्रमशः कौन कौन से आते हैं, सूर्य से हम दूर जाते हैं तो पहले बुध आता है, बुध के बाद में शुक्र आता है, शुक्र के बाद में पृथ्वी आती है, फिर मंगल आता है, फिर बृहस्पति आता है, फिर शनि आता है, फिर अरुण आता है, फिर वरुण आता है। इनको देखो याद कैसे करना है। बुधवार गणेश जी का वार होता है, उससे हम शुरू करते हैं। बुध के बाद में एक दिन छोड़ दो, शुक्रवार आया, शुक्रवार के बाद में संडे आ गया पृथ्वी, फिर एक दिन छोड़ो मंगल आ गया, फिर बुध के बाद में क्या छोड़ा था हमने, बृहस्पति छोड़ा था, फिर शुक्र के बाद में हमने शनि छोड़ा था, तो शनि अरुण वरुण, तो बुध शुक्र पृथ्वी मंगल बृहस्पति शनि अरुण और वरुण।
2006 तक प्लूटो भी ग्रह था। 2006 तक क्या था? प्लूटो को हम ग्रह नाम से पढ़ते थे, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संगठन ने प्लूटो को बौना ग्रह का दर्जा दे दिया है। सूर्य के पास स्थित बुध, शुक्र, पृथ्वी एवं मंगल ग्रह को आंतरिक या धरातलीय ग्रह कहते हैं। तो धरातलीय ग्रह के बारे में बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन से आंतरिक ग्रह हैं। तो बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल शुरुआत के जो चार हैं वो आंतरिक ग्रह हैं या धरातलीय ग्रह हैं। आकार में छोटे होते हैं, इनका अधिक घनत्व होता है और ये चट्टानों से बने हुए होते हैं। ये इनकी विशेषता होती है कि क्या क्या है ये। बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण को बाह्य ग्रह भी कहा जाता है। तो आंतरिक ग्रह हो गए, ये बाह्य ग्रह हो गए। बाह्य ग्रह कौन से हैं? बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण, ये ध्यान में रखना है। ये आकार में बड़े होते हैं, कम घनत्व वाले होते हैं और इन्हें गैसीय ग्रह भी कहते हैं। तो इनमें गैस की मात्रा ज़्यादा पाई जाती है तो इन्हें क्या कहा जाता है? गैसीय ग्रह भी कहा जाता है। अभी देखो अंतर देखो इनमें, आंतरिक ग्रह और बाह्य ग्रह में दे रखा है कि निर्माण चट्टानों से होता है, इनका अधिक घनत्व होता है, जबकि बाह्य ग्रह में क्या होता है? निर्माण गैसों से होता है, तरल पदार्थ से होता है, इनका घनत्व क्या होता है? कम होता है इस आंतरिक ग्रह की अपेक्षा। बुध में देखो, बुध बुध के बारे में है कि सूर्य की परिक्रमा ये कितने दिन में पूरी करता है? अट्ठासी दिन में पूरी करता है। अपने अक्ष पर घूर्णन करता है बुध उनसठ दिन में। उपग्रहों की संख्या ज़ीरो है, यानी बुध का कोई उपग्रह नहीं है। फिर आता है शुक्र। शुक्र सूर्य की परिक्रमा 225 दिन में पूरी करता है, थोड़ा दूर चला गया तो थोड़ा दूर है ही। सूर्य की परिक्रमा शुक्र कितने दिन में पूरी करता है? 225 दिन में। आप अपने अक्ष पर घूर्णन करता है दो दिन में। उपग्रह इसका भी शून्य है। फिर पृथ्वी आता है अपना, पृथ्वी परिक्रमा पूरी करता है तीन सौ पैंसठ दिन में, अक्ष पर घूर्णन करता है एक दिन में, और उपग्रह कितने हैं इसके? एक है। फिर आता है मंगल। मंगल परिक्रमा करता है छः सौ सत्तासी दिन में, अक्ष पर घूर्णन करता है एक दिन में। उपग्रह इसके मंगल के कितने हैं? दो हैं। तो बुध और शुक्र के कोई उपग्रह नहीं है। पृथ्वी का एक हो गया, मंगल का हो गया दो। ये तो आंतरिक ग्रह थे। फिर बाह्य ग्रह, बाह्य ग्रह में पहला आता है बृहस्पति। ये परिक्रमा करता है ग्यारह वर्ष ग्यारह माह में, घूर्णन अपने अक्ष पर करता है नौ घंटे छप्पन मिनट में, और लगभग इसके देखो सोलह उपग्रह हैं। शनि के कितने हैं? शनि सूर्य की एक परिक्रमा करता है उनतीस वर्ष में, घूर्णन करता है दस घंटे चालीस मिनट में ये, और उपग्रह इसके लगभग अठारह हैं। अरुण सूर्य की एक परिक्रमा चौरासी दिन में पूरी करता है ये, घूर्णन करता है सत्रह घंटे में अपना, उपग्रह लगभग इसके सत्रह हैं। वरुण परिक्रमा एक सौ चौंसठ वर्ष में करता है, घूर्णन करता है सोलह घंटे सात मिनट करता है ये। उपग्रह लगभग इसके कितने हैं? आठ उपग्रह हैं वरुण के। उपग्रह क्या होते हैं? ग्रह के चारों ओर जो चक्कर लगाते हैं वही क्या कहलाते हैं? उपग्रह। तो अपनी पृथ्वी का याद रखना है, एक मंगल का याद रखना है, एक बुध का याद रखना है। बौना ग्रह क्या होता है? ऐसा पिंड जो सूर्य की परिक्रमा तो करता है और दूसरे पिंडों का रास्ता भी काटता है, तो वो क्या कहलाता है? बौना ग्रह। जैसे प्लूटो, एरिस, सेरिस, ये सभी क्या हैं? बौना ग्रह हैं। फिर पृथ्वी के बारे में देखो, पृथ्वी क्या है?
सूर्य से दूरी के अनुसार तीसरा है ये पृथ्वी। सबसे पहले इसकी स्थिति बताइए, सौर ग्रह में क्या स्थिति है स्थिति है तो सूर्य से दूरी के अनुसार कौन सा है? तीसरा है। आकार के अनुसार पृथ्वी सौर परिवार का पांचवा बड़ा ग्रह है, तो आकार में पांचवा, स्थिति के अनुसार तीसरा है। शुक्र को पृथ्वी का जुड़वा ग्रह कहा जाता है, क्योंकि ये क्या है, क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये आकार व आकृति में पृथ्वी के समान है। सौरमंडल में पृथ्वी एक ही अनोखा ग्रह है जिस पर क्या है, जीवन है, इसलिए इसे जीवंत ग्रह भी कहते हैं। पृथ्वी का दूसरा नाम जीवंत ग्रह भी कहते हैं। पृथ्वी का औसत तापमान पूछा जाए तो पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड है। पृथ्वी की ऊपरी परत जिस पर हम रहते हैं उसे क्या कहते हैं? स्थल मंडल या भूमंडल कहते हैं। तो जिस पे हम रहते हैं उसे क्या कहते हैं? स्थलमंडल। पृथ्वी के चारों ओर जो गैसों का आवरण पाया जाता है उसे वायुमंडल कहते हैं। और पृथ्वी के लगभग इकहत्तर प्रतिशत भाग पर जल है। स्थलमंडल को ही क्या कहा जाता है? जलमंडल भी कहा जाता है। तो स्थलमंडल और जलमंडल में क्या है, इकहत्तर परसेंट भाग पे जल है तो जलमंडल। पृथ्वी को जल ग्रह या नीला ग्रह भी कहा जाता है, जीवंत ग्रह भी कहा जाता है। औसत टेम्परेचर कितना हो गया? पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड। जैवमंडल क्या है? जैवमंडल तीनों को मिला के, स्थलमंडल, वायुमंडल और जलमंडल को आप मिला दो तो ये सब ये तीनों मिलाकर क्या होते हैं? जैवमंडल कहलाते हैं। और ये सिर्फ क्या है, पृथ्वी पर ही पाया जाता है। पृथ्वी का केवल एक उपग्रह है चंद्रमा। बुध व शुक्र के कोई उपग्रह नहीं है, आपने अभी पढ़ा। शनि व बृहस्पति के कई उपग्रह हैं। ग्रहों की भांति उपग्रहों में भी ऊष्मा एवं प्रकाश नहीं होता है। तो ग्रहों और उपग्रहों में पहले वाले चैप्टर में पढ़ा था कि उनमें खुद का प्रकाश नहीं होता, ये सूर्य के प्रकाश से चमकते हैं। चंद्रमा से भी बड़े उपग्रह शनि का टाइटन है और बृहस्पति का कौन सा है? गैनीमीड और कैलिस्टो। ये क्या है? अपने चंद्रमा से भी बड़े उपग्रह हैं। नेक्स्ट आता है टाइटन। टाइटन क्या है? शनि का उपग्रह है। पृथ्वी की तरह ये संघन इसमें वायुमंडल पाया जाता है। धरातल भी पृथ्वी जैसा है, नदियां हैं, जलाशय हैं, पृथ्वी गैस नाइट्रोजन है इसमें। जीवन की संभावना है या है नहीं, इसमें वैज्ञानिक क्या है, प्रयास रहते हैं, क्योंकि जो शनि का उपग्रह टाइटन है उसमें क्या है, पृथ्वी की जैसी इसकी संरचना है। चंद्रमा, चंद्रमा क्या है? पृथ्वी का सबसे नज़दीक आकाशीय पिंड है। जल व वायु इसमें जीवन संभव नहीं है क्योंकि इसमें जल और वायु अनुपस्थित है। चंद्रमा की तुलना में पृथ्वी लगभग क्या है? चंद्रमा की तुलना पृथ्वी लगभग इक्यासी गुणा इक्यासी गुणा है। चंद्रमा का धरातल पृथ्वी की तरह क्या है? उबड़ खाबड़ है। ये धरातल ही सेम है, बाकी और कुछ मिलता नहीं है चंद्रमा और पृथ्वी का। चंद्रमा और पृथ्वी दोनों क्या करती है? गोलाकार है। दोनों सूर्य से ही क्या लेते हैं? प्रकाश प्राप्त करते हैं। सूर्य से प्राप्त प्रकाश की किरणें चंद्रमा को परावर्तित होकर पृथ्वी पर आती हैं तो उसे हम क्या कहते हैं? चांदनी कहते हैं। ये सूर्य से प्राप्त प्राप्त जो प्रकाश की किरणें हैं वो चंद्रमा से परावर्तित होकर हमारी पृथ्वी पर आती हैं, उसे हम क्या कहते हैं? चांदनी कहते हैं। चंद्रमा पर दिन बहुत अधिक गर्म होता है, रात बहुत अधिक ठंडी होती है, इसलिए वातावरण जीवन के अनुकूलन नहीं है। तो चंद्रमा पे वातावरण संभव नहीं है। चंद्रमा अपने अक्ष पर घूमने में उनतीस दिन लगाता है और पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाने में सत्ताईस दिन में लगा लेता है। अपने अक्ष पर घूमेगा उनतीस दिन में और पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाता है सत्ताईस दिन में। क्षुद्र ग्रह क्या होते हैं? मंगल और बृहस्पति ग्रहों के बीच में एक पट्टी में स्थित ये क्षुद्र ग्रह छोटे छोटे पिंडों के रूप में ये क्षुद्र ग्रह निर्माण होता है। इनका निर्माण क्या होता है? निर्माण ग्रहों के बाद में जो मलबा बनता है, बचता है, उसे ही क्षुद्र ग्रहों का निर्माण होता है। तो ये तभी तो ये ग्रहों के बीच में, मंगल और बृहस्पति के बीच में है, ये इनकी जो मलबा था उन्हीं से ये बने हैं, सेरेस कहते हैं इन्हें। उल्का पिंड, उल्काएं धूमकेतु या क्षुद्र ग्रहों से टूटे हुए टुकड़ों टुकड़े हैं जो पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण से धरती की ओर खींचे चले आते हैं। उल्का पिंड क्या होते हैं? उल्काएं धूमकेतुओं या क्षुद्र ग्रहों से टूटे हुए टुकड़े, वो ये क्या है? उल्का पिंड है। किससे टूटते हैं? उल्काओं से, धूमकेतुओं से या क्षुद्र ग्रहों से जो टूटते हुए टुकड़े हैं वो धरती के गुरुत्वाकर्षण की ओर अपनी ओर खींचे चले जाते हैं, वो उल्का पिंड कहलाते हैं। मार्ग में वायुमंडल से घर्षण से जल जाते हैं, पृथ्वी पर गिरते ही गड्ढे बन जाते हैं। सबसे छोटा ग्रह बुध है, जीवंत ग्रह अपना पृथ्वी है, पृथ्वी का उपग्रह चंद्रमा है, वलय धारक उपग्रह कौन सा है? तो शुक्र है, जिसमें वलय है। सबसे चमकीला ग्रह उपग्रह कौन सा है? शनि है। पृथ्वी का सबसे नज़दीकी आकाशीय पिंड चंद्रमा है। पृथ्वी शुक्र व मंगल ग्रहों के बीच में स्थित है। क्षुद्र ग्रह मंगल बृहस्पति दो ग्रहों के मध्य में पाए जाते हैं। जो क्षुद्र ग्रह कहाँ पाए जाते हैं? मंगल और बृहस्पति दो ग्रहों के मध्य में पाए जाते हैं। यह आपका चैप्टर हो गया टू। फिर नेक्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे अपन अंतरिक्ष खोज नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thank you for watching my video.